हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel winners education point पर। आज हम चर्चा करेंगे सोशल विषय से संबंधित कुछ प्रश्नों पर। लेकिन दोस्तों, यदि आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि कोई भी प्रतियोगी परीक्षा हो, सभी से संबंधित महत्वपूर्ण कंटेंट आपको हमारे चैनल के माध्यम से उपलब्ध कराया जाता है और हम आपकी सफलता में योगदान करने के लिए समर्पित हैं। और दोस्तों, साथ ही साथ आप अपनी सफलता सुनिश्चित करने के लिए हमारे नोट्स ज्वाइन कर सकते हैं और प्रारंभिक परीक्षा में अपनी सफलता सुनिश्चित करने के लिए आप 2020 की हमारी टेस्ट सीरीज को ज्वाइन कर सकते हैं, जो कि प्रारंभिक परीक्षा से संबंधित है, जिसमें आपको 100 एफ एल टीज उपलब्ध कराए जाते हैं मात्र एक हज़ार रुपये में, जिससे कि आपके दस हज़ार प्रश्न कवर होते हैं। और जो, जो प्रारंभिक परीक्षा में सफलता का मूल मंत्र है तो वह यही है कि आप जितने अधिक वस्तुनिष्ठ प्रश्न सॉल्व करेंगे आप सफलता के उतने ही निकट पहुँचते जाएंगे। तो दोस्तों, जल्दी से जल्दी आप हमारे नोट्स परचेज कर लीजिए ताकि आप अपनी सफलता को सुनिश्चित कर सकें। अब हम चर्चा करते हैं हमारे कुछ सोशल के प्रश्नों पर। तो हमारा जो सोशल का प्रश्न है वह है विकलांगों से संबंधित कौन-कौन से मुद्दे हैं। तो इसमें हम पहले विकलांग की परिभाषा बताएंगे कि विकलांग व्यक्ति से तात्पर्य है ऐसा व्यक्ति जिसकी विकलांगता की 21 श्रेणियों में से किन्हीं श्रेणियों में 40% से अधिक विकलांगता चिकित्सा के द्वारा चिकित्सक के अनुसार हो तो हम उसे विकलांग कहेंगे। विकलांगता की 21 श्रेणियों के अंतर्गत यदि किन्हीं श्रेणियों में 40% से अधिक विकलांगता चिकित्सक के अनुसार है तो हम उसे विकलांग की श्रेणी में शामिल करेंगे। इसके पश्चात है विकलांगता के निवारण हेतु आवश्यक साधन, विकलांगों की समस्या के प्रमुख मुद्दे कौन-कौन से हैं या विकलांगों से संबंधित समस्याएं कौन-कौन सी हैं। तो उसमें जो पहली समस्या है उसमें है कि विकलांगता के निवारण हेतु आवश्यक संसाधन ना होना। सेकंड है आत्मनिर्भरता, तीसरी है आजीविका, इसके पश्चात है वित्तीयन, चौथा है सामाजिक उपेक्षा, इसके पास इसके बाद है सुगम पहुंच का अभाव, हम उम्रों के साथ तालमेल ना बिठा पाना, आत्मविश्वास में कमी होना और परिवार के द्वारा उपेक्षा किया जाना। तो इस प्रकार से हम देख सकते हैं कि क्या-क्या प्रमुख कारण रहते हैं जो विकलांगों के संबंधित समस्याओं में हमें दृष्टिगोचर होते हैं। तो पहला है आत्मविश्वास की कमी, परिवार में उपेक्षा, हम उम्रों के साथ तालमेल ना बैठा पाना, सुगम पहुंच का अभाव, आत्मनिर्भरता, आजीविका, वित्तीयन और सामाजिक उपेक्षा। इस प्रकार से यह विकलांगों से संबंधित कुछ प्रमुख मुद्दे हैं। भारत में विकलांग, तो भारत में विकलांगों की स्थिति क्या है? 2.68 करोड़ विकलांग भारत में हैं और इन्हें 3% आरक्षण का लाभ दिया जाता है। हेलेन केलर ने कहा है कि दिव्यांगों, दृष्टिहीनों की समस्या दृष्टिहीनता या दिव्यांगता नहीं है, बल्कि समाज का उन लोगों के प्रति नजरिया है।
तो इस प्रकार से हेलन केलर का वक्तव्य भी हम लिख सकते हैं कि दृष्टि दिव्यांगों दृष्टिहीनों की समस्या दृष्टिहीनता नहीं है, बल्कि समाज का उनके प्रति रवैया है। योजनाएँ कौन कौन सी हैं? तो सरकारी नौकरियों में विकलांगों को आरक्षण प्रदान किया जाता है। सुगम्य भारत अभियान विकलांगों की सहायता के लिए चलाया जा रहा है। इंदिरा गांधी विकलांगता पेंशन योजना चलाई जा रही है। जयपुरी पैर विवाको फ्रेमवर्क इत्यादि जो योजना है वह विकलांगों को, विकलांगों के स्तर में सुधार लाने के लिए चलाई जा रही हैं, जिनमें प्रमुख हैं सरकारी नौकरियों में आरक्षण की व्यवस्था, सुगम्य भारत अभियान, इसके पश्चात है जयपुरी पैर, इसके पश्चात है विवाको फ्रेमवर्क, इंदिरा गांधी विकलांगता पेंशन योजना और सुगम्य भारत अभियान। और यह सभी जो है वो विकलांगता से संबंधित है और सरकार द्वारा उनके लिए जो प्रयास किए जा रहे हैं वह सराहनीय हैं। इसके पश्चात हम चर्चा करेंगे हमारे कुछ महिलाओं से संबंधित मुद्दों पर। दोस्तों, यदि आपने अभी तक हमारे नोट्स परचेज नहीं किए हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Instamojo की लिंक प्रदान की गई है, आप वहां जाकर चेकआउट कर सकते हैं और हमारे नोट्स परचेज कर सकते हैं। बहुत ही कम कीमत पर आपको हमारे नोट्स उपलब्ध कराए जा रहे हैं। अभी हमारे पास Hindi, ethics, social, geography, MP, polity आदि विषयों से संबंधित नोट्स अवेलेबल हैं। आप उन्हें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Instamojo की लिंक पर जाकर चेकआउट कर सकते हैं और हमारे नोट्स परचेज कर सकते हैं। दोस्तों, एक महत्वपूर्ण सूचना यह है कि जब भी आप Instamojo से हमारे नोट्स परचेज करते हैं तो कृपया कर अपना व्हाट्सएप नंबर ज़रूर इनपुट करें, उससे आपको हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड कर लिया जाएगा और मेंस से संबंधित जो भी महत्वपूर्ण कंटेंट होगा हमारे द्वारा आपको उपलब्ध करा कराया जाता रहेगा। तो इस प्रकार से आप हमारे चैनल से जुड़े रहें तो आपको विभिन्न सूचनाएँ मिलती रहेंगी और आप हमारे नोट्स को खरीद कर अपनी सफलता में चार चांद लगा सकते हैं। अब हम चर्चा करते हैं महिलाओं से संबंधित विभिन्न मुद्दों पर। तो परंपरागत भारतीय समाज में वंचित समूहों की समस्याओं में महिलाओं की समस्याएं कई प्रकार से हैं, जैसे प्राकृतिक, सामाजिक, संरचनात्मक आदि कारणों से महिलाओं से संबंधित विभिन्न समस्याएं हमें वर्तमान समय में दृष्टिगोचर होती हैं। परंपरागत समाज में वंचित समूहों की समस्याओं के अंतर्गत महिलाओं की समस्याओं को प्रमुख वरीयता दी जाती है, जिसमें प्राकृतिक, सामाजिक, संरचनात्मक कारणों से वर्तमान समय में महिलाओं से संबंधित अनेक मुद्दे हमें दृष्टिगोचर होते हैं। प्रमुख मुद्दे कौन-कौन से हैं? तो महिलाओं के प्रति निम्न दृष्टिकोण होना, जो हमारा समाज है उसमें महिलाओं के प्रति निम्न दृष्टिकोण अपनाया जाता है, तो यह एक महिलाओं से संबंधित प्रमुख समस्या है। एकल माता की समस्या, जो सिंगल पेरेंट में सिंगल मदर रहती है उनको भी समस्याएं का सामना करना पड़ता है। पारिवारिक विघटन, इसके पश्चात है पीरियड लीव के प्रति सकारात्मक दृष्टिकोण ना होना, तीन तलाक, यौन बलात्कार, संपत्ति पर निम्न अधिकार, वित्तीय निर्भरता या वित्तीय निर्भरता में कमी, उनको आर्थिक रूप से सक्षम नहीं बनाया जाता है। भारत भारत में महिलाओं की आय पुरुषों की तुलना में कम है। पितृसत्तात्मक दृष्टिकोण, घरेलू हिंसा, दहेज उत्पीड़न, कन्या भ्रूण हत्या, कार्यस्थल पर यौन शोषण आदि प्रमुख समस्याएँ हैं जो कि महिलाओं से संबंधित वर्तमान समय में हमें स्पष्ट दिखाई देती हैं। एक बार पुनः चर्चा कर लेते हैं महिलाओं से संबंधित विभिन्न मुद्दों पर। तो महिलाओं के प्रति निम्न दृष्टिकोण होना, एकल माता की समस्या, पारिवारिक विघटन की समस्या, पीरियड लीव के प्रति सकारात्मक दृष्टिकोण ना होना, तीन तलाक, यौन बलात्कार, संपत्ति में निम्न अधिकार, वित्तीय अनिर्भरता, भारत में महिलाओं की आय पुरुषों की तुलना में कम है, पितृसत्तात्मक दृष्टिकोण अपनाया जाना, घरेलू हिंसा, दहेज उत्पीड़न, कन्या भ्रूण हत्या, कार्यस्थल पर यौन शोषण आदि प्रमुख समस्याएँ हैं जो वर्तमान समय में हमें महिलाओं में दिखाई देती हैं। इसके पश्चात, इसके अलावा हम यह भी लिख सकते हैं कि महिलाओं में स्वास्थ्य संबंधी जागरूकता का अभाव है। महिलाओं के लिए जो स्वास्थ्य संबंधी कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं उनका विफल होना या महिलाओं को उनकी पूर्ण जानकारी नहीं होना, उनका पूरा लाभ महिलाओं को ना मिलना, मिल पाना भी महिलाओं से संबंधित प्रमुख मुद्दे हैं। महिलाओं के खान पान पर भी हमारे परिवारों में ध्यान नहीं दिया जाता है, तो यह भी महिलाओं से संबंधित एक प्रमुख मुद्दा है। इसके पश्चात है वर्तमान में महिलाओं की स्थिति में सुधार के लिए अनुच्छेद चौदह, अनुच्छेद पंद्रह, अनुच्छेद थर्टी नाइन, अनुच्छेद फोर्टी फोर, बिपाशा दिशा निर्देश, मुद्रा योजना, कौशल विकास आदि प्रयास किए गए हैं और अधिक सशक्त बनाने की आवश्यकता है। तो वर्तमान में महिलाओं की सुधार के लिए अनेक सरकारी कार्यक्रम भी चलाए जा रहे हैं जिनके माध्यम से हम महिलाओं की स्थिति को ऊँचा कर सकते हैं। इसके अलावा संविधान में भी प्रावधान किए गए हैं। अनुच्छेद चौदह के अंतर्गत महिलाओं को समानता का अधिकार प्रदान किया गया है। अनुच्छेद पंद्रह में लिंग के आधार पर भेदभाव नहीं किया जा सकता है, लिंग के आधार पर भेदभाव का वर्जन किया गया है। अनुच्छेद थर्टी नाइन में समान कार्य के लिए समान वेतन का प्रावधान, निःशुल्क वैधिक सहायता का प्रावधान किया गया है। अनुच्छेद चवालीस में समान नागरिक संहिता का प्रावधान किया गया है। बिपाशा निर्देश जो कि कार्यस्थल पर यौन शोषण को रोकने में कारगर साबित है। मुद्रा योजना जो कि महिलाओं को आर्थिक रूप से सक्षम बनाने में कारगर है। कौशल विकास योजनाओं के द्वारा महिलाएँ अपने कौशल का विकास करके आजीविका कमा सकती हैं, इत्यादि प्रयास किए गए हैं। इसके अतिरिक्त भी महिला सशक्तिकरण को अधिक प्रभावी बनाने की आवश्यकता होती है। दोस्तों, हमारी, हमारे winners education point के द्वारा एक मोटिवेशन बुक भी निकाली गई है, सफलता की चिंगारी, जो कि आपको Instamojo की लिंक पर उपलब्ध है। आप उसे पढ़ सकते हैं और अपने आप को मोटिवेट करके पढ़ाई में एकाग्रचित्त हो सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।